ये देखो जो queen bee होती है उसे इस तरह से cage में बंद किया जाता है और दूसरे bee's के बीच छोड़ दिया जाता है क्योंकि कई बार जो queen bee होती है वो मर जाती है जिसके वजह से ऐसा करना पड़ता है पर अगर इसे बिना cage के रखा जाए तो दूसरे bee's उसे मार देती है जिस वज इतने के बाद दूसरे bee's उसे queen मानने लगती है और फिर इसे आजाद किया जाता है